नवस्कार सस्रीकाल जै जोहार आप देख रहे हैं जी अन भारत जन जन तक बालू लोड हाईवा और बोलेरों की सीधी हुई भड़न गुमला भरनों के एनेच तेईस राची गुमला मुख्याले मार्ग में हुई दुरगटना बोलेरों में सवार तीन लोग गंभी रूप से घायल हो गए रिम्स रिफर किया गया बरनों के एनेच तेईस राची गुमला मार्ग पर भरनों पारस नदी के समीब गुरुवार के शाम साथ बजे बालू लोड हाईवा और बोलेरों की सीधी भड़नत हो गए बोलेरों सवार तीन लोग गंभी रूप से घायल हो गए बोलेरों में गुमला के दुंदुरिया निवासी सुरेश उराओ उम्र 45 सार बच्चन लकडा उम्र 30 साल और भरनों थनाशेतर के डोंबा निवासी अशोक उराओ उम्र 35 साल सवार थे यह सभी राची से घुमला जा रहे थे इसी करम में भरनों के पारस नदी पुल के समीब सामने से आ रहे बालू लोड टेज रफतार हाइवा ने बोलेरों को सीधी टक कर मार दी यसे बोलेरों नदी में गिरने से बाल बाल बच गई इस दुरगटना में बोलरों में सबार तीन लोग गंबीरों से घायल हो गए, दुरगटना के तुरंद बाद इस्थानी लोग घाटना अस्थल पर पहुँचे और तीनों घायलों को अस्पिताल पहुचाया दुरगटना की सूचना भर्नो पुलिस को दी गई, भर्नो अस्पिताल में तीनों घायलों के प्रात्मिक उपचार के बाद, डॉक्टरों ने बहतर इलाज के लिए तीनों को रिम्स राची रेफर कर दिया दुरगटना की सूचना के बाद, भर्नो थाना, शेत्र के SSI, योगेंद्र दास, दल, बल के साथ घटना स्थल पर पहुचे, दोनों दुरगटना ग्रस्त वाहनों को अपने कबजे में करके, खाईवा को स्टालक से साइट कराया, हादसे के बाद, चालक दुरगटना स्थ पर खाईबा छोड़कर फरार हो गया है, जीहन भारत के लिए भर्नों से अभिशेक कुमार के रेपोर्ट, अपने राजिस दूड़ी हर ताजा ख़बरों के लिए आप हमें सब्सक्राइब करें, साथी वेल आइकन बटन दबाना ना भूले,